तो दोस्तों, बहुत सारे लोगों ने website बनाना सीख लिया है और उनका नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है कि website को लाइव कैसे करें, मतलब इंटरनेट पे कैसे डालें। तो website को होस्ट कैसे करते हैं ये हम लोग आज सीखने वाले हैं। तो website को लाइव करने के लिए आपको चाहिए पांच चीजें। पहला, कोड और डेटाबेस, मतलब जो आपने website बनाया है, चाहे वो स्टैटिक बनाया हो, वर्डप्रेस पे बनाया हो या किसी और प्लेटफॉर्म पे बनाया हो, ठीक है। हो सकता है website स्टैटिक हो तो उसमें सिर्फ HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट का कोड हो, अगर डायनेमिक हो तो उसमें बैकएंड का लैंग्वेज होगा और डेटाबेस भी होगा। तो पहला चीज आपको जरूरत पड़ता है कोड और डेटाबेस, अगर डेटाबेस फाइल है तो, ठीक है। दूसरा हमें जरूरत पड़ता है Domain नेम। Domain नेम क्या होता है? एक एड्रेस के जैसा होता है आपके website का। जैसे आप गूगल पे जाने के लिए क्या टाइप करते हो, गूगल डॉट कॉम। मान लो आपका Domain का नाम हो सकता है techgun डॉट इन, ठीक है। तो उसी तरीके से आपको एक चाहिए होता है Domain नेम। तीसरी चीज जो चाहिए होता है वो है Hosting और सर्वर स्पेस। देखो क्या होता है कि जो website live होती है ना, वो किसी एक पावरफुल कंप्यूटर पे रखा हुआ होता है, ठीक है, और वहां से आपका Domain नेम कनेक्टेड होता है। तो आप अब अपना website live करने के लिए अब सर्वर तो नहीं खरीदोगे, तो कुछ कंपनीज ने सर्वर खरीद रखा है, अपना स्टेबल कर रखा है, बैठा रखा है, सेटअप कर रखा है। तो उस पे आपको क्या करते हो, एक फीस देते हो और उस पे थोड़ा सा स्पेस लेते हो कि मुझे इतने जीबी चाहिए, आप मेरा ये website होस्ट कर दो, ठीक है। तो उसी को बोलते हैं Hosting स्पेस या फिर सर्वर स्पेस। चौथा, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। सर्वर पे डेटाबेस भी इंस्टॉल्ड होना चाहिए, तभी तो अगर आपने डायनेमिक website बनाया है तो डेटाबेस डालोगे। तो पांचवा है एसएसएल सर्टिफिकेट। ये ऑप्शन ऑप्शनल ही है। देखो ये होता इसलिए है ताकि आप अपने website का डेटा सिक्योर करके यूजर के पास भेजो और यूजर का डेटा सिक्योर करके सर्वर पे भेजो, ठीक है। तो ये जरूरी नहीं है, कंपलसरी नहीं है, बट ये होना ही चाहिए। किसी भी अच्छे website में आप देखोगे तो ये इंक्लूडेड रहता है। अब ये जानते कैसे हैं कि एसएसएल सर्टिफिकेट है या नहीं इंक्लूडेड इस website में? तो देखो जो भी एसएसएल सर्टिफिकेट यूज करेगा उसका website स्टार्ट होगा HTTPS, और ब्राउजर यहाँ पे एक लॉक का आइकन दिखाएगा, ग्रीन कलर का हो सकता है या ग्रे कलर का हो सकता है, बट यहाँ पे एक ताला का ऑप्शन दिखाएगा, ठीक है। और जो website एसएसएल सर्टिफिकेट नहीं रखता है उसको ब्राउजर ऐसे दिखाता है नॉट सिक्योर, ठीक है, और वो स्टार्ट होगा HTTP, ठीक है, उसमें एस इंक्लूड नहीं होगा। तो जब भी आप भी किसी website पे क्रेडिट कार्ड या कोई अपना इंफॉर्मेशन डालते हो ना, तो हमेशा देखो कि वो एसएसएल सर्टिफिकेट इंक्लूडेड हो उसमें। तो आप अपना website कर रहे हो तो आप भी तो यही चाहोगे कि हाँ वो यूजर को सिक्योर दिखे और यूजर को कॉन्फिडेंस आए आपका website यूज करने में। तो इसलिए एसएसएल सर्टिफिकेट जरूरी तो नहीं होता है, बट मैं कहूंगा आप इंक्लूड करो।
अब ये पांच चीजें एक आपके पास ऑलरेडी अवेलेबल होता है, जो कि है आपका जो आपने कोड लिखा है वो, वो आपको आपके पास ही है। फिर उसके बाद Domain नेम, Hosting, डेटाबेस और एसएसएल सर्टिफिकेट, ये चारों चीज आप अलग-अलग कंपनी से भी खरीद सकते हो और एक कंपनी से भी खरीद सकते हो, ठीक है। बहुत सारे कंपनीज हैं वर्ल्ड वाइड ऐसे जो कि ये Hosting सर्विसेज बेचते हैं, तो आप इनको या तो अलग-अलग कंपनी से भी खरीद सकते हो या इकट्ठे खरीद सकते हो। जो मैं यहाँ पे दिखाने वाला हूँ Hosting सर्विसेज यूज करके, उसका नाम है Hostinger. तो यहाँ पे आपको सारी चीजें मिल जाएंगी। अब बात यह आता है कि मैं Hostinger पे ही क्यों दिखा रहा हूं। तो पहला रीजन है कि मेरे पास एक डिस्काउंट कूपन है, उससे आपको 91% तक आपको डिस्काउंट मिल सकता है प्राइस पे, ठीक है। लेकिन ये सब जो ऑफर है ये सिर्फ ईयरली, मतलब मिनिमम एक साल का पैकेज लोगे तो मिलेगा, ठीक है। तो मेरे पास एक coupon code है जिससे 91% तक आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, तो आपका बहुत ज्यादा फायदा हो जाएगा। तो देखो Hostinger पे कैसे जाना है और coupon code कैसे अप्लाई करना है, तो उसके लिए आप जो वीडियो का डिस्क्रिप्शन है उसमें एक लिंक दिया गया है, उस पर क्लिक करो, आप Hostinger के website पे चले जाओगे। उसके बाद डिस्क्रिप्शन में ही एक coupon code है, उस coupon code को आप जब चेकआउट कर रहे होगे तो लगाना है, वो भी मैं अभी आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो नीचे जो लिंक दिया हुआ है उस पर क्लिक करो और Hostinger पे चले जाओ डायरेक्ट। और दूसरा रीजन है Domain इसमें फ्री में मिल रहा है। जब आप एक ईयर का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो पहले तो आपको डिस्काउंट मिला वो अलग, और दूसरा आपको Domain भी फ्री में मिल जाएगा। तीसरा रीजन एसएसएल भी फ्री में मिलेगा। चौथा रीजन, इसका जो सेटअप होता है, जो Hosting Domain एसएसएल का है, वो बहुत इजी और फास्ट है, ठीक है। अब देखो, अब बात करो, आप बोलोगे कि डेटाबेस कहां गया, तो डेटाबेस ऑलमोस्ट सारे Hosting में ना, शेयर्ड Hosting में इंक्लूडेड होता है, ठीक है। तो वो आपको यहां पे भी मिलेगा और हर जगह भी मिलेगा, इसीलिए मैंने उसको मेन पॉइंट नहीं बनाया, क्योंकि वो, वो तो हर जगह मिलेगा। Hostinger में ऐसा क्या खास है, क्यों मैं Hostinger दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो ये चार चीजें हैं जिसके लिए मैं Hostinger दिखा रहा हूं। तो नीचे लिंक में डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उस पर क्लिक करो, coupon code कॉपी कर लो, और अभी मैं आपको दिखाने वाला हूं कि किस तरीके से आप बाई करोगे अपना Hosting प्लान। तो जो डिस्क्रिप्शन में लिंक था उस पर जब आप क्लिक करोगे तो आप पहुंच जाओगे Hostinger के website पे, ठीक है, और विद डिस्काउंट के साथ। तो आपको अब यहां पे क्या करना है, यहां पे देखो एक ऑप्शन है Hosting, उस पर क्लिक करना है तो आपको बहुत सारे Hosting का ऑप्शन दिखाया जाएगा। तो हम जो लेने वाले हैं वो है shared web hosting. Shared web hosting मतलब कि हमारे लिए कोई स्पेशल सर्वर नहीं है, एक ही सर्वर है, उस पर छोटा छोटा स्पेस बांटा गया है, उसमें से हम छोटा सा स्पेस अपने लिए ले रहे हैं। तो इस पर आप क्लिक करोगे तो इसके अंदर भी आपको तीन ऑप्शन देते हैं Hostinger वाले, ठीक है, आपके website के और आपके यूज के हिसाब से। देखो single website hosting, premium website hosting और बिजनेस वेब Hosting. अब देखो अब बात ये होता है सिंगल वेब Hosting में आपको क्या मिलता है, एक website मिलता है, एक ईमेल मिलता है और इतना मंथली विजिटर मिलेगा, ठीक है। ये लगभग एक लाख मंथली विजिटर है। मान लो अगर आपका एक लाख से ज्यादा हो गया तो फिर आपको Hostinger कहेगा कि आप अपग्रेड करो अपना पैकेज, मतलब इस पे लाओ, ठीक है। और इसमें Domain भी फ्री नहीं मिलेगा। तो आपको जो पैकेज लेना है वो है प्रीमियम वेब Hosting, और ये सबसे ज्यादा पॉपुलर भी है। तो इसमें क्या होता है कि आप एक से ज्यादा website बना सकते हो, मतलब सौ website बना सकते हो, सौ अपने website का ईमेल आईडी बना सकते हो। ईमेल अकाउंट का मतलब क्या होता है कि जैसे आप जीमेल डॉट कॉम यूज करते हो तो उसी तरीके से आप रख सकते हो। मान लो मेरा नाम है विश्वजीत, तो मैं अपना एक नया ईमेल बना सकता हूँ Vishwajeet at the rate techgun dot in. मेरा website का नाम TechGun डॉट इन है, तो मैं उस पर बना सकता हूँ website at the rate Vishwajeet at the rate techgun dot in. अब तक क्या था, Vishwajeet at the rate Gmail dot com जैसा होता था, ठीक है। फिर आपको मंथली विजिटर पे कोई रुकावट नहीं है, जितना मर्जी आने दो विजिटर, कोई दिक्कत नहीं है। वर्डप्रेस इंस्टॉलेशन का भी एक टूल है, तो ये तो मैं आपको बाद में दिखाऊंगा। इस वीडियो में मैं आपको एक सिंपल सा website अपलोड करके दिखाने वाला हूं। फिर आपको एसएसएल सर्टिफिकेट भी मिल जाता है, जो आपको देख लो यहाँ पे 800 के लगभग पड़ेगा अगर आप अलग से खरीदते हो तो। तो इसीलिए मैं बोलता हूं आपको कि आप ये वाला पैकेज सेलेक्ट करो। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सेलेक्ट करना है ऐड टू कार्ट। तो जैसे ही आप ऐड टू कार्ट पे क्लिक करोगे ये आपको रिडायरेक्ट करेगा एक दूसरे पेज पे। अच्छा, अब देखो, अब यहाँ क्या है कि वो जो लिंक से आप आए थे तो उस लिंक से क्या हुआ था कि आपको ऑलरेडी सत्तर परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है। देखो, जब आप एक महीने के लिए लेते हो आपको कोई डिस्काउंट नहीं है। जब आप बारह महीने के लिए लेते हो तो इकतालीस परसेंट डिस्काउंट, जब आप चौबीस महीने के लिए लेते हो सत्तावन परसेंट डिस्काउंट, और जब आप अड़तालीस मंथ के लिए लेते हो तो सत्तर परसेंट डिस्काउंट, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि आपको कौन सा लेना है। देखो, आपको मिनिमम तो बारह मंथ वाला लेना ही पड़ेगा अगर आपको एसएसएल सर्टिफिकेट और Domain फ्री में चाहिए तो, ठीक है। अब देखो, इतना तो आपको लिंक से मिल गया डिस्काउंट। अब मैंने आपको क्या बोला था कि एक coupon code भी है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे coupon code अप्लाई करना है। देखो यहाँ लिखा हुआ है have a coupon code, click here, तो इस पे आप क्लिक करोगे और यहाँ पे अपना जो coupon code कॉपी किया था वो पेस्ट कर दोगे, ठीक है। TechGun कर दिया, ऐड वाले आइकन पे क्लिक करो। अब जैसे ही ऐड वाले आइकन पे क्लिक करोगे आप देखोगे कि यहाँ पे जो था वो बढ़ गया, वैल्यू बढ़ गया, यहाँ 73% हो गया, यहाँ 60%, यहाँ 45%, राइट। तो ये हमें और भी एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाता है। तो अब मान लो मैं 48 मंथ का ही खरीद रहा हूं क्योंकि सस्ता पड़ रहा है, website होस्ट कर रहा हूं तो चार साल के लिए कर लेता हूं, ठीक है। अब देखो, अब हमें बात ये आता है कि एसएसएल सर्टिफिकेट इन लोगों ने लिख दिया है यहाँ पे कि एसएसएल सर्टिफिकेट आपको इंक्लूडेड है फ्री। अब हमें क्या करना है, अगर आपको बैकअप, देखो यहाँ पे ऑप्शन मिलता है बैकअप का, इसलिए ताकि अगर कल को आपका website गायब हो जाए या कुछ भी हो जाए, हैक हो जाए, तो आप उसको फिर से रिस्टोर कर सको। तो अगर आपको बैकअप लेना है तो आप यहाँ पे टिक लगा दो, और अगर देखो एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन लेना है क्लाउडफ्लेयर का तो आप यहाँ पे टिक लगा दो, थोड़ा सा और एक्स्ट्रा चार्ज होगा, और अगर नहीं लेना है तो मत टिक करो। उसके बाद आप यहाँ पे आते हो फ्री Domain. अब यहाँ पे फ्री Domain ढूंढ सकते हो आप। तो आपको क्या करना है, अपना जो भी नाम सोचा हो, मान लो मैंने TechGun सोचा है, ठीक है, TechGun, ठीक है, ऑलरेडी मैंने डॉट इन लिया हुआ है, ठीक है। तो अगर मैं अभी सर्च करूंगा तो ये कहेगा कि नहीं अवेलेबल नहीं है, ठीक है, सॉरी techgun डॉट इन नहीं है। तो मैं कुछ और भी ले सकता हूँ, मान लो मैं techgun dot X Y Z लेना चाहता हूँ तो उसको सर्च करूंगा तो ये कहेगा कि हाँ अवेलेबल है। देखो नहीं, ये भी नहीं है अवेलेबल, लो। तो मैं अभी फिलहाल कुछ और ले लेता हूँ, डॉट स्टोर ले लेता हूँ, मैं ट्राई करता है। तो इसी तरीके से आपको भी ट्राई करके देखना है कि क्या मिल रहा है क्या नहीं मिल रहा है। आप यहाँ पे भी चेंज कर, जैसे स्टोर नहीं मिल रहा तो अब मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे कर सकता हूँ टेकगन यूट्यूब ऐड कर दिया मैंने, ठीक है। और अब सर्च करते हैं तो देखो मेरे अब मिल जाना चाहिए, अब तो मिल जाना चाहिए। हाँ, तो हमारा अवेलेबल था तो वो हमारे साथ ऐड हो गया। देखो अब लेकिन प्राइस बढ़ा नहीं बढ़ा, वो जीरो है, देखो जीरो रुपए ले रहा है, हंड्रेड परसेंट डिस्काउंट, ठीक है। तो आपको क्या मिल गया, एक एसएसएल सर्टिफिकेट मिल गया, एक Domain नेम भी मिल गया और Hosting भी मिल गया, वो भी डिस्काउंट के साथ। अब आपको क्या करना है, चेकआउट पे क्लिक करना है। तो चेकआउट नाउ पे क्लिक करते ही आपको साइन अप का पेज आता है। तो यहाँ पे आप डायरेक्ट फेसबुक यूज करके डायरेक्ट साइन अप कर सकते हो या गूगल यूज करके साइन अप कर सकते हो, या फिर यहाँ पे आप चाहो तो खुद से अपना नाम डाल सकते हो। मान लो मैं विश्वजीत डालना चाहता हूँ और यहाँ पे मैं डालना चाहता हूँ techgun at the rate Gmail dot com, ठीक है, टेकगन हो गया। मैंने यहाँ पे अभी कोई डमी ईमेल डाला हुआ है, आप अपना ओरिजिनल डाल लेना क्योंकि मैंने ऑलरेडी रजिस्टर कर रखा है, ठीक है। तो मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे आप पासवर्ड चूज कर सकते हो, कुछ भी जो आपकी इच्छा है वो चूज कर लो। लेकिन मैं कहूंगा कि आप फेसबुक या गूगल से लॉगिन करने का ट्राई करो, ठीक है, वो बेटर होता है और आपको इतना ज्यादा स्टेप भी नहीं यूज करना पड़ेगा। अब आपको क्या करना है, अगर आप इधर से कर रहे हो तो आपको क्या करना है, यहाँ पे अपना नाम डाला, ईमेल आईडी डाला, पासवर्ड चूज किया और कर देना है क्रिएट अकाउंट एंड चेकआउट। इस पे जैसे ही बटन पे क्लिक करोगे वो आपको ले जाएगा पेमेंट ऑप्शन के पास। अब हम लोग आ चुके हैं पेमेंट पेज पे। देखो Hostinger क्या करता है, बहुत सारे पेमेंट मेथड प्रोवाइड करता है। अगर आप वीजा कार्ड है, मास्टर कार्ड है, अमेरिकन एक्सप्रेस कार्ड है, कोई भी कार्ड है, मतलब आपके पास डेबिट कार्ड हो या फिर क्रेडिट कार्ड हो, आप ये वाला ऑप्शन यूज कर सकते हो। पेपल अकाउंट है तो ये यूज कर सकते हो। अगर बिटकॉइन वगैरह यूज करना है तो आप ये अकाउंट यूज करो। अगर यूपीआई पेमेंट यूज करना है तो ये यूज करो। नेट बैंकिंग, इसके लिए पेटीएम, गूगल पे, मतलब ऑलमोस्ट सारा पेमेंट मेथड अवेलेबल है, आप जिससे पे करना चाहते हो कर लो, ठीक है। तो देखो इक्कीस हजार टोटल आ रहा था चार साल का और आपको मिल रहा है सिर्फ छह हजार, ठीक है। तो आप यहाँ पे अपना जो मर्जी है वो पे कर सकते हो, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कार्ड सेलेक्ट करता हूं तो ये मुझे अब कार्ड अपना नाम वगैरह इंटर करने को देगा। तो ये सारा कुछ आप करके पे नाउ कर दो। जब आप पेमेंट कर देते हो तो आपके पास एक कंफर्म न्यू ईमेल एड्रेस का ईमेल आएगा, ठीक है। आपने जो ईमेल आईडी दिया था वो, या फिर जो फेसबुक या गूगल से के थ्रू जो ईमेल आईडी उसको मिला है उस पे आएगा, ठीक है।
उस पर जाना है और आपको वेरीफाई ईमेल पे क्लिक कर देना है। तो इससे क्या होगा, आपका ईमेल एड्रेस वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद वेरीफाई होते ही आपके पास एक और ईमेल आएगा कि वेलकम टू Hostinger, ठीक है। तो उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे क्लिक टू स्टार्ट पे क्लिक करना है, वो आपको Hostinger डॉट इन पे रिडायरेक्ट कर देगा, ठीक है। देखो Hostinger डॉट इन पे रिडायरेक्ट कर दिया। अब अगर आप लॉग आउट थे तो आप लॉग इन कर लो, जो आपने आईडी और पासवर्ड सेट किया था, या फिर अगर आपने फेसबुक के थ्रू लॉग इन किया था तो लॉग इन विद फेसबुक कर लो, और अगर गूगल के थ्रू किया था तो गूगल से कर लो, ठीक है। तो मैं आपको एक काम करता हूँ, लॉग आउट करके दिखाता हूँ सबसे पहले। तो देखो Hostinger डॉट इन पे गए, आपको क्या करना है, लॉग इन पे क्लिक करना है। लॉग इन पे क्लिक करने पे फिर से सिमिलर ऑप्शन है फेसबुक और गूगल, तो जिससे आपने किया था उससे कर, अगर ईमेल एड्रेस से किया था तो ईमेल एड्रेस से कर लो। तो लॉग इन करते ही वो आपको Hostinger के डैशबोर्ड पे ले जाएगा। तो देखो डैशबोर्ड पे हमारे पास क्या है, एक वेब Hosting आ गया, एक Domain जो मैंने अभी खरीदा है वो है techgun डॉट website, और एक एसएसएल सर्टिफिकेट। ये तीनों चीजें हमारे पास है। अब इनको क्या करना होता है, हमें सेटअप करना होता है। तो मैं क्या किस पे क्लिक करूंगा, Domain रजिस्ट्रेशन जो है उस पर क्लिक करता हूं सेटअप पे। तो उस पर मैंने सेटअप पे क्लिक किया तो वो मुझे कह रहा है कि फिनिश Domain रजिस्ट्रेशन, ठीक है। तो कंट्री इंडिया, और अगर ये कंपनी के लिए तो आप इस पे टिक कर दो, पर्सनल है तो इस पे टिक कर दो। मैंने पर्सनल पे क्लिक किया है। फिर वो कह रहा है आपको नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको कुछ अपने कॉन्टैक्ट डिटेल डालना है कि ये Domain किसका है। सारा डिटेल फिल करने के बाद आपको क्लिक करना है फिनिश रजिस्ट्रेशन पे। ये थोड़ा सा प्रोसेस टाइम ले सकता है रजिस्ट्रेशन का। उसके बाद आपके पास मैसेज आ जाता है कि यू आर ऑलमोस्ट देयर, ठीक है। फिर आपको क्लिक कर देना है कंटिन्यू पे। अब आपको ये कह रहा है कि एक वेरिफिकेशन मेल गया है Domain का, ठीक है। तो अपने फिर से ईमेल आईडी पे जाओ और देखो एक वेरिफिकेशन मेल आया होगा, उस पर क्लिक करोगे आपका जो Domain नेम है वो वेरीफाई हो जाएगा। तो देखो हमारे पास एक मेल आया हुआ है कुछ इस तरीके का। आपको क्या करना है, इस लिंक पे क्लिक कर देना है। इस लिंक पे क्लिक करते ही वो क्या हो जाएगा, आपका वेरीफाई हो जाएगा Domain. देखो तो ये क्या लिख रहा है, your email address has been success verified successfully. अब इसको आप क्रॉस कर दो और अपने डैशबोर्ड पे जाओ और फिर से इसको रिफ्रेश करो इस पेज को। जब रिफ्रेश करोगे तो देखो ये जो Domain वाला पेंडिंग था वो पेंडिंग नहीं रहेगा। तो ये देखो यहाँ पे हमारे पास हमारे पास वो मैसेज हट चुका है कि वेरीफाइंग पेंडिंग वाला, ठीक है। अभी देखो क्या है, Domain इंफॉर्मेशन हमारा स्टेटस एक्टिव है, एक्सपायर कब होगा वो दिखा रहे हैं, सीक्रेट की दिखा रहे हैं। यहाँ पे क्लिक करोगे तो दिखा देंगे वो, अभी मैं क्लिक नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मेरा Domain है। अब देखो अब ये सारा चीज इन्होंने दिखा दिया। अब हम लोग फिर से चलते हैं होम पे, ठीक है। मैंने होम पे क्लिक किया। अब देखो हमारा ये Domain जो है वो सेटअप हो चुका है। अब हमें क्या सेटअप करना है, सबसे पहले वेब Hosting सेटअप करना है। तो उस पर मैं क्लिक करता हूं सेटअप पे।
अब जब मैंने सेटअप पे क्लिक किया तो ये दिखा रहा है welcome to Hostinger Vishwajeet Kumar और स्टार्ट नाउ. तो मैं इस पे क्लिक कर देता हूँ स्टार्ट नाउ. अब ये मुझे पूछ रहा है कि कौन सा Domain चूज करना है, ठीक है। तो मेरे पास जो Domain है जो मैंने अभी खरीदा है techgun डॉट website, उसको सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे कर देता हूँ सेलेक्ट। तो सेलेक्ट हो गया। अब वो कह रहा है which way do you want to go, एक नया website बनाना चाहते हैं या माइग्रेट करना चाहते हैं। तो मैं चूज करूंगा स्किप करने का, ठीक है, क्योंकि हम मैं ये आपको मैनुअली दिखाने वाला हूं, इनके टूल के थ्रू नहीं दिखाऊंगा, ताकि अगर मैं इनके टूल के थ्रू दिखाऊंगा तो आपको मेन चीज पता नहीं चलेगा कि आप बाद में चेंज कैसे करोगे। तो ठीक है, तो मैं अभी आपको यहाँ पे दिखाता हूँ स्किप। तो आपको ये वाला ऑप्शन चूज करना है, स्किप वाला। तो इस पर क्लिक किया मैंने। अब यहाँ पे कह रहा है लेट्स फिनिश सेटअप, ठीक है। तो हमने क्या किया है कि Domain नेम भी चूज कर लिया है। यहाँ पे website का लोकेशन है, इसको आप चेंज कर सकते हो कि आपका सर्वर का लोकेशन क्या होना चाहिए, ठीक है, तो आप वो चूज कर सकते हो। मैं फिलहाल क्या कर लेता हूँ, क्योंकि इंडिया में हूँ तो मैं एशिया चूज कर लेता हूँ, क्योंकि नजदीक का सर्वर होगा तो थोड़ा फास्ट होगा, ठीक है। अब देखो फास्ट क्या होगा ये मैं फिर से बता देता हूँ आपको। अगर एशिया से एशिया का सर्वर जा रहा है तो फास्ट होगा, अगर एशिया में बैठा हुआ यूजर है और मेरा सर्वर एशिया में है तो। अगर यूएसए में सर्वर है और एशिया से करेंगे तो थोड़ा सा माइनर थोड़ा डिले हो सकता है। लेकिन अगर आप यूएस सेलेक्ट करते हो और आपका यूएस में ही विजिटर है तो वहां फायदा हो जाएगा। तो ये आप चूज कर सकते हो अपने हिसाब से, लेकिन देखो इससे उतना ज्यादा फर्क नहीं पड़ सकता है, तो कोई आप कोई भी लोकेशन चूज करो, कोई ज्यादा दिक्कत नहीं है, आपको पता ही नहीं चलेगा डिफरेंस, ठीक है। लेकिन फिर भी मैं अगर ऑप्शन है तो आप नजदीक वाला सर्वर यूज करो। मान लो इंडिया में आपका सबसे ज्यादा यूजर है तो आप इंडिया से नजदीक जो है वो यूज करो। तो मैंने यहाँ पे सिंगापुर कर दिया है। अब आपको क्लिक कर देना फिनिश सेटअप पे। तो ये कह रहा है कि तीन मिनट लग सकता है आपके website को बनने में, और हमारा website ऑलमोस्ट रेडी होने वाला है, ठीक है। देखो website इज रेडी. अब ये हमें कह रहा है कि आप कंट्रोल पैनल पे जा सकते हो अपने Hostinger पे। तो हम लोग मैनेज साइट पे चलते हैं। मैंने क्लिक कर दिया है मैनेज साइट। अब देखो हमारे पास ये Hosting से रिलेटेड जितने भी ऑप्शन है वो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। हमारा यूजर नेम है, हमारा Domain है, कहाँ पे रखा हुआ ये है, आईपी एड्रेस हमारे website का क्या है वो है, वेब सर्वर कौन सा है, माईएसक्यूएल कौन सा है, एसएसएल क्या है, ठीक है, डिस्क स्पेस अभी हमने कितना यूज किया, ये सारे ऑप्शन आपको मिलते हैं। इस पे हम लोग आते हैं थोड़ी देर में। अभी फिर से हम लोग होम पे क्लिक करते हैं। अब देखो हमने दो चीज सेटअप कर दिया है, Hosting और Domain. बचा क्या है, एसएसएल सर्टिफिकेट। तो इसको भी एक्टिवेट करते हैं। तो इस पे भी हम लोग सेटअप पे क्लिक करेंगे। अब ये पूछ रहा है कि कौन सा website आप करना चाहते हो, तो हमारा हमने जो अभी लिया है techgun डॉट website उसी को करेंगे और उस पर हम लोग क्लिक कर देंगे इंस्टॉल एसएसएल।
अभी हमें कह रहा है कि SSL will be automatically installed, ठीक है। ये कह रहा है कि आपका website अभी एक्टिवेटेड है तो आपका जो ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाएगा एसएसएल। तो आपको इस मैसेज को कर देना है क्लोज, ठीक है। क्लोज करते हैं। अभी देखो यहाँ पे लिख रहा है कि डीएनएस अभी कर रहा है, वो काम कर रहा है, वो हो जाएगा, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जब आप कुछ देर के बाद आके फिर से होम पे जब क्लिक करोगे तो वो आपका एक्टिवेटेड मिलेगा। तो तब तक मैं आपको दिखा देता हूँ कि कौन सा website है जिसको मैं होस्ट करने वाला हूँ। तो अभी मेरे पास एक website है जो सिंपल HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट में बना हुआ है। उसमें किसी भी तरीके का डेटाबेस या बैकएंड लैंग्वेज इंक्लूड अभी नहीं किया है। एक सिंपल सा website अभी मैं अपलोड करके दिखाने वाला हूँ। अब डेटाबेस और बैकएंड लैंग्वेज से रिलेटेड जो भी है वो मैं आपको जब वर्डप्रेस Hosting सिखा रहा हूँ कि वर्डप्रेस कैसे होस्ट करते हैं Hostinger पे, तो मैं वो आपको उसमें दिखा दूंगा, क्योंकि उसमें डेटाबेस भी है और बैकएंड का लैंग्वेज भी है, ठीक है। तो अभी हम लोग एक सिंपल सा website कैसे होस्ट करते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखो हमारे पास ये फोल्डर है, ठीक है, यही हमारा प्रोजेक्ट फोल्डर है। इसमें मेरा देखो दो पेज है, दो HTML का पेज है, एक हमारा जेएस का फोल्डर है जिसमें जेएस है, एक इमेज का फोल्डर है जिसमें इमेज है, फॉन्ट है, सीएसएस है, सब कुछ हमने अलग अलग रखा हुआ है, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूं कि इसको अपलोड करना है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि वो कैसा दिखेगा। तो इस पर डबल क्लिक करेंगे, क्योंकि ये स्टैटिक website है तो डायरेक्ट ओपन हो जाएगा। तो हमारा website कुछ इस तरीके का है जिसको हम लोग अभी होस्ट करने वाले हैं अपने techgun डॉट website वाले Domain पे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा website जिसको हम लोग होस्ट करने वाले हैं। होस्ट करने के लिए आपको क्या करना है, इसको कंट्रोल ए दबाकर या फिर सबको सेलेक्ट करके आपको जिप कर लेना है। तो राइट क्लिक किया, जो भी जिप करने का आपके पास सॉफ्टवेयर है उससे आप जिप करो, लेकिन आपको जिप करना है किस फॉर्मेट में, जिप फॉर्मेट में, जेड आई पी इसमें, ठीक है। अब मैं इसमें ओके कर देता हूँ। अब ये हमारा जिप कर दिया, देखो हमारे पास एक जिप फाइल बन गया। तो ये हमारे अब आगे काम आने वाला है। अब देखो अब आपको क्या करना है कि अपने Domain पे जाना है, वो Hostinger वाले अकाउंट पे, और यहाँ पे जो मैनेज है Hosting में उस पर क्लिक कर देना है। तो देखो यहाँ पे अब मैं इसके बारे में, Hosting के बारे में थोड़ा सा बताता हूँ। जो आपके ऑर्डर वगैरह है, जो आपने खरीदा वरीदा है या रिन्यू करना है, अपग्रेड करना है, वो सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा। आपके अकाउंट से रिलेटेड डिटेल यहाँ पे है, आप चाहो तो पासवर्ड वगैरह चेंज कर सकते हो। ईमेल आईडी जो मैंने बोला था ना कि जैसे मेरा अभी क्या है techgun डॉट website है, तो मैं अपना ईमेल आईडी बना सकता हूँ Vishwajeet at the rate techgun dot website. तो वो आपको ये ऑप्शन यहाँ से मिलता है। वो उसके बारे में मैं अभी डिस्कस नहीं करूंगा। अगर आप लोग चाहते हो कि इसके बारे में डिस्कस करें तो कमेंट कर सकते हो, मैं अगर बहुत लोगों का रिक्वेस्ट होगा तो मैं जरूर करूंगा, ठीक है। उसके बाद आता है आपके पास सारे Domain का ऑप्शन, इससे भी हमें अभी कोई काम नहीं है, ठीक है। उसके बाद आता है website से ऑप्शन, इंपोर्ट करना, माइग्रेट करना या फिर वर्डप्रेस ऑटो इंस्टॉल करना, ये सारी चीजें।
और यहाँ पे हमारे पास फाइल्स है, ठीक है, फाइल मैनेजर। तो यहीं पे अभी हम लोग काम करने वाले हैं और उसके नीचे है डेटाबेस। तो अभी हमारा जो website है वो स्टैटिक है, तो इसमें कोई डेटाबेस नहीं है, तो अभी डेटाबेस यूज नहीं करेंगे। जब वर्डप्रेस वाला मैं बता रहा हूँ तो उसमें हम लोग माइस्क्यूएल डेटाबेस यूज करेंगे, ठीक है। फिर एडवांस टूल्स भी हमारे पास कुछ है, इनको आप एक्सप्लोर कर सकते हो, ठीक है। तो हमारे पास अभी जो काम है वो है फाइल मैनेजर। तो फाइल मैनेजर पे जाने से पहले मैं क्या करता हूँ कि अपना जो Domain है ना techgun डॉट website, इसको एक बार कॉपी करता हूँ और ब्राउजर में जाके देखते हैं कि अभी क्या आ रहा है। तो जब मैं ब्राउजर पे जाके देखता हूं तो वो कुछ इस तरीके से डिफॉल्ट पेज हमें Hostinger अपलोड करके दे देता है। तो देखो अभी हमारा क्या आ रहा है यहाँ पे, नॉट सिक्योर. क्यों? क्योंकि हमारा एसएसएल एक्टिव नहीं है। वो थोड़ा टाइम लगता है एक्टिव होने में, हो जाएगा बट ऑटोमेटिक, आपको जरूरत कुछ भी नहीं करने का नहीं है। तो हम लोग आते हैं फाइल मैनेजर पे। फाइल मैनेजर पे आपको क्लिक करना है तो आपके पास एक और डैशबोर्ड नया टैब में ओपन होगा। तो हमारे पास आ चुका है फाइल मैनेजर। फाइल मैनेजर में देखो क्या है कि यहाँ पे ये जो फोल्डर है ना, इस पे हम लोग क्लिक करेंगे। जो public underscore S T M L domain techgun dot website public underscore S T M L है, ये ये जो फोल्डर है इसमें हम लोगों को अपना फाइल रखना है। और अभी जो हमारा ये वाला जो डिफॉल्ट पेज है ये भी अभी यहीं पे पड़ा हुआ होगा। तो चलो हम लोग क्लिक करते हैं इस पे। तो यहाँ पे देखो साइड में public underscore S T M L है, इस पे क्लिक करते हैं। तो इस पे क्लिक करते ही हमें एक पेज पे रिडायरेक्ट किया गया। देखो यहाँ पे है डिफॉल्ट डॉट पी एच पी और यही है वो डिफॉल्ट डॉट पी एच पी जो यहाँ पे दिख रहा है हमें, ठीक है। हमें क्या दिखाना है, अपना ये वाला website. तो देखो मैं क्या करूंगा कि इसको फिलहाल डिलीट कर देते हैं यहाँ से। तो डिलीट करने के लिए इस पर टिक लगाएंगे और ऊपर देखो हमारे पास जैसे वर्ड में फाइल में होता है उसी तरीके से बहुत सारा हमारा ऑप्शंस दिया हुआ है हमारे पास, ठीक है। तो यहाँ पे जाके हमें क्या करना है, डिलीट। तो हम डिलीट वाले जो आइकन है उस पर क्लिक करेंगे। डिलीट वाले आइकन क्लिक करने पर हमें पॉपअप आया, इस पर डिलीट किया, डिलीट हो गया। अब अगर मैं अपने जो techgun डॉट website है उस पर जाके रिफ्रेश करूं तो क्या दिखाएगा ये, कुछ भी नहीं। क्यों? क्योंकि हमने तो डिलीट कर दिया जो फाइल था। लेकिन अब हम लोग यहाँ पे अपलोड करेंगे अपना website. तो अपलोड करने का ऑप्शन कहाँ पे है, ये देखो, ये है अपलोड फाइल। तो इस पे क्लिक करना है, सेलेक्ट करना है। तो देखो हमारा फाइल यहाँ पे हमने जो जिप बनाया था उसको सेलेक्ट कर लेते हैं। मैंने उसको सेलेक्ट किया, 1.4 MB का है और अब अब इसको अपलोड कर देते हैं। तो अपलोड किया, अपलोड हमारा ऑलमोस्ट डन हो गया, ठीक है। अपलोड हुआ, अब ये जिप आ गया। जिप आ गया तो ये काम नहीं करेगा। अगर आप फिर से जाके इसको रिफ्रेश करोगे तो भी ये काम नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि जिप फाइल काम नहीं करता, HTML करता है। तो हमें इसको यहाँ पे अनजिप करना है। तो हम लोग इस पे क्या करेंगे, या तो देखो आप क्या करो, यहाँ पे ऐसे राइट क्लिक करो। राइट क्लिक करोगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शन यहीं पे मिल जाएंगे, कट, कॉपी, डिलीट, रीनेम, जो भी है वो। तो अब यहाँ पे आ गया एक्सट्रैक्ट, तो इस पे आपको क्लिक कर देना है और इस पे क्लिक करके आपको क्या करना है, एक्सट्रैक्ट पे क्लिक कर देना। चेक कर लेते हैं अब। चलो एक्सट्रैक्ट हो भी हो गया हमारा, मैक्सिम वाले फोल्डर में है। तो अब हम लोग क्या करते हैं, मैक्सिम वाले फोल्डर में क्लिक करके इसके अंदर जाते हैं, ठीक है। डबल क्लिक किया, अंदर चले गए। अब इस सबको सेलेक्ट करके मूव कर देते हैं। तो राइट क्लिक करेंगे, मूव पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अब हम लोग क्या करेंगे कि चेंज करेंगे कि डेस्टिनेशन हमारा क्या है, ये है पब्लिक अंडरस्कोर HTML है। तो हम लोगों ने सेलेक्ट कर लिया, सेलेक्ट दिस कर दिया। अब हम लोग मूव पे क्लिक करते हैं। मूव पे क्लिक किया, वो अब हमारा ये फोल्डर एम्प्टी हो गया। अब सारा चीज कहाँ चला गया, पब्लिक अंडरस्कोर HTML में। देखो आ गया सब कुछ। अब हम लोग जो ये फोल्डर एक्स्ट्रा बनाया मैक्सिम, इस पे क्लिक करके यहाँ पे डिलीट कर सकते हैं। डिलीट कर दिया, ठीक है। ये बिल्कुल आपके कंप्यूटर जैसा है, मूव करना, कट, कॉपी, पेस्ट करना, ये सब सब कुछ। तो हमें कोशिश ये करना है कि जो भी हमारा फाइल होगा वो पब्लिक अंडरस्कोर HTML में होगा, ठीक है। तो इस पे क्लिक करोगे वहीं पे दिखना चाहिए आपको सब कुछ। देखो पब्लिक अंडरस्कोर HTML है ये। अब अगर मैं इसको यहाँ पे जाके रिफ्रेश करता हूं तो आप देखो कि हमारा website आ गया। जो हमारा लोकल पे था वही यहाँ पे आ गया। ये जो नॉट सिक्योर है ये थोड़ा सा टाइम लेगा और उसके बाद ये एसएसएल इंस्टॉल हो जाएगा, तो ये सिक्योर हो जाएगा। यहाँ पे एक लॉक बना हुआ आ जाएगा, ठीक है। तो बस इतना सा काम है। इसके बाद आप फाइल मैनेजर को बंद कर दो और उसके बाद अपने Hostinger से अगर आप लॉग आउट होना चाहते हो तो लॉग आउट हो जाओ, और नहीं तो जो भी अगर आगे कुछ और करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। तो अगर आप लोगों को कोई website जिसमें डेटाबेस हो, या तो वो कोर पे हो सकता है या फिर किसी प्लेटफॉर्म को जैसे वर्डप्रेस यूज करके है उसको होस्ट करना सीखना है, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। अगर कमेंट आता है मेरे पास कि हाँ वर्डप्रेस का Hosting भी दिखाना है इसी Hostinger अकाउंट में, तो मैं वो भी करके दिखा दूंगा। अगर आप चाहते हो कि आपने पीएचपी पे website बनाया है और आपका एक डेटाबेस भी है, आप उसको होस्ट करना सीखना चाहते हो, तो भी आप मुझे कमेंट कर सकते हो। अगर कुछ लोगों का आया, मतलब एक दो में तो मैं नहीं बना पाऊंगा, बट अगर कुछ लोगों का आता है तो मैं जरूर वीडियो बनाऊंगा उस पर भी कि किस तरीके से आप लोग wordpress website या फिर एक डेटाबेस वाले website को कैसे अपलोड करते हैं Hostinger पे और लाइव करते हैं।
तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको चैनल को दोबारा ढूंढना ना पड़े और जब भी मैं कोई ऐसा कंटेंट बनाऊं तो वो आप तक पहुंच सके।